B.Ed या d.el.ed के एक सेमेस्टर में आपका प्रैक्टिकल एग्ज़ाम, जिसको स्किल इन टीचिंग बोलते हैं, जिसमें आपने क्लासरूम में रियल स्टूडेंट्स के सामने टीच करना होता है और उसके पीछे दो एग्जामिनर, एक यूनिवर्सिटी का और एक आपका इंटरनल एग्जामिनर और एक प्लस यूनिवर्सिटी द्वारा कोऑर्डिनेटर, जिसने टोटल टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को देख रेख करनी है, मार्क्स आपके डिवीज़न को ध्यान में रखना है, किसी बच्चे के साथ इनजस्टिस या जस्टिस हो रहा है इस बात को ध्यान में रखना है। पहले इसको बा, बात को समझ ले कि होना क्या है स्किल इन Teaching Exam में। आ, सबसे पहले ये क्लासरूम है। क्लासरूम में आपके नॉर्मली कैसे होता है कि अरेंज किए जाते हैं कि आपके मान लीजिए सब्जेक्ट वाइज हैं, ये मैथ का आ, जो है क्लासरूम है, दूसरा पंजाबी का, हिंदी का, इंग्लिश का, साइंस का, इस तरह से। जो मैथ वाला है it means सभी स्टूडेंट टीचर्स ने इस क्लासरूम में आप अपने मैथ के टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को, स्किल को डेमोस्ट्रेट करना है। डेमोस्ट्रेट नहीं है, फाइनल है, इसकी एवेल्युएशन होनी है। तो यहाँ पर आपके बोर्ड है और यहाँ आप खड़े हो गए, ये बच्चे हो गए, है ना, रियल बच्चे होंगे। और नॉर्मली जो होता है कि लास्ट में दो एग्जामिनर बैठे होते हैं, ये सेटिंग होगी उस दिन की। जो ये बच्चे होंगे, ये क्वेश्चन है नॉर्मली पूछा जाता कि ये जो स्टूडेंट होंगे किस क्लास के होंगे। कई बार तो ऐसा होता है कि normally middle seventh plus eighth के बच्चे अरेंज किए जाते हैं। आ, ये नहीं होता कि अगर आपका लेसन प्लान सिक्स्थ का है तो सभी बच्चे सिक्स्थ के बैठे होंगे। आ, अगर छवीं, सातवीं, आठवीं, मतलब तीन क्लासेस आपके स्कूल ने अरेंज की हुई हैं, उसमें से ये हो सकता है कि दो सेक्शन है तो हो सकता है ये दो या तीन बच्चे छवीं के हो, दो या तीन बच्चे सातवीं के हो, दो या तीन बच्चे आठवीं के हो, ऐसे ही सातवीं, आठवीं, नौवीं, ऐसे कॉम्बिनेशन होगा। नॉर्मली आपकी क्लास में हार्डली आठ से दस, छः, आठ, दस बच्चे होते हैं जिनको आपने टीच करना होता है। It means number of students वो कम होगा। हाँ, ये एग्जामिनर कौन से होंगे, एक यूनिवर्सिटी द्वारा अपॉइंटेड होता है, दूसरा जो है आपके इंटरनल एग्जाम जो मैथ जिस जिस जिसने आपको रेगुलर टीच किया है, स्किल इन टीचिंग आपकी डेवलप की हुई है, और तीसरा इसके जो सभी ये बड़ा क्यों इमेज बना रहा हूँ, इनको कोऑर्डिनेटर बोलते हैं। नॉर्मली ये किसी B.Ed कॉलेज, d.el.ed कॉलेज के प्रिंसिपल होते हैं और इन्होंने सभी टीचर, एजुकेटर जहाँ जो इवेलुएटर हैं, एग्जामिनर है, उनको कंट्रोल करना होता है। सबसे पहले ये इनको इनको इंस्ट्रक्शन देते हैं कि इनको इवेलुएट क्या क्या करना है, कौन सी बातों पर ज़्यादा ध्यान देना है। फॉर एग्जाम्पल कई एग्जामिनर ये कहते हैं कि आपने ऑडियो विजुअल एड कितनी अच्छी बनाई है ये नहीं देखना, ये देखना है कितनी अच्छी तरह से बच्चे ने यूज़ किया। अच्छा, उस ऑडियो विजुअल एड को इंटीग्रेट अपने टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के लिए इफेक्टिवली यूज़ कर पाए हैं, इंटीग्रेट कर पाए हैं। ब्लैक बोर्ड राइटिंग पर जोर दिया जाता है, बच्चे की इंटरेक्शन पर, स्टूडेंट डीलिंग पर, तो वो पॉइंट डिस्कस किए जाते हैं और ये बताया जाता है कि मान लीजिए हंड्रेड मार्क्स हैं, ये जो कोऑर्डिनेटर है इनकी बात कर रहा हूँ, तो ये लिमिट देते हैं कि आप 60 पर, मैं ये नहीं है कि ज़रूरी आपके 60 परसेंट ही लिमिट होगी, सिक्सटी परसेंट तक ये लगा सकते हैं मार्क्स, जहाँ लिमिट ये 70 परसेंट भी दे सकते हैं, 65 भी दे सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि इनकी पर्सनैलिटी, परसेप्शन है ना क्या है। तो मान लीजिए 70 परसेंट या 60 परसेंट इन्होंने लिमिट दी है, तो इसके बाद अगर कोई अच्छा बच्चा इनको लगता है एग्जामिनर को, तो वो एक कोऑर्डिनेटर को उसी वक्त बुलाएगा। अगर कोऑर्डिनेटर किसी और स्किल इन टीचिंग रूम में एंगेज हैं तो उनको वेट करवाई जाती है, तो आपका लेसन फिर रिपीट होता है। It means कि आपका अच्छा लेसन प्लान जा रहा है और आपके 70 प्लस लग सकते हैं, लेकिन 70 प्लस तभी लगेंगे जब coordinator plus internal and external तीनों एग्जामिनर उसको इवेलुएट कर लेते हैं। तो ये तब होता है अगर आपकी पहले से ही अच्छी तैयारी है। तो वो तैयारी के लिए कुछ बेसिक क्वेश्चन है, कुछ बातों का ध्यान रखना है, वो बातें यहाँ पर हम करेंगे। अच्छा, कई बार ऐसे होता है कि ये जो इवेलुएटर हैं, जैसे पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला में नॉर्मली ऐसे होता है कि तीन चार पाँच इवेलुएटर या एग्जामिनर अपॉइंटेड है, तो वो हर जो क्लासरूम है उसका राउंड लेते रहते हैं। तो इनका काम भी राउंड लेना और कंट्रोल करना इनका वही रहेगा। अल्टीमेट में, अल्टीमेट जो फाइनल लिस्ट बननी है कोऑर्डिनेटर ने ही फाइनल करनी है, सिग्नेचर दोनों के होने हैं और फिर कोऑर्डिनेटर के होने हैं। तो ये राउंड वाला सिस्टम जहाँ होता है, मान लीजिए हर सब्जेक्ट के जो रूम है और आप अपना लेसन प्लान देते जा रहे हो और आपको कम से कम दो तीन चार जो एग्जामिनर है वो रेट करके इवेलुएट करके मार्क्स अपने लिख के जाते हैं और उनकी एवरेज निकाल ली जाती है। ऐसे भी होता है। हर हालत में आपका सेंट्रल आइडिया ये बता दूं कि या ये प्रैक्टिकल एग्ज़ाम है, ये परफॉर्मिंग आर्ट है और यहाँ पर स्टेज पर आपको बेस्ट परफॉर्म करना है। तो वो बेस्ट परफॉर्म तभी करोगे अगर आपके क्वेश्चन जो है सॉल्व है, प्रॉब्लम सॉल्व है, उसके कुछ स्टेप्स हैं। सब फर्स्ट स्टेप है कि आपका फाइल वर्क कंप्लीट चाहिए। फाइल वर्क में आपकी कॉम्पोजिट लेसन प्लान, जिसको बड़े लेसन प्लान या मैक्रो लेसन प्लान भी बोलते हैं, जो नॉर्मली चार, पाँच या तीन पेज के करीब होते हैं, फोर्टी के लेसन प्लान करीब हो सकते हैं, यूनिवर्सिटी टू यूनिवर्सिटी कोई वेरी भी कर सकते हैं। वो मोटे वाली लेसन प्लान की कॉपी होती है, वो सारे लेसन प्लान आपके बने हुए होने चाहिए। अगर उसी में माइक्रो लेसन प्लान है, उसी में स्टूडेंट्स ऑब्जर्वेशन है, बाकी जो भी नोटबुक में दिया गया है वो कंप्लीट चाहिए कि आपने ड्यूरिंग इंटर्नशिप उसको कंप्लीट किया है, उस पर आप की रेटिंग हुई होनी चाहिए। आपके टीचर एजुकेटर के हर लेसन प्लान पर सिग्नेचर हुए होने चाहिए, उस पर कमेंट भी दिए जाते हैं, वो भी होने चाहिए। मिनिमम थर्टी या फोर्टी परसेंट पर कमेंट हुए होने चाहिए। तो ये कॉपी कंप्लीट नेचुरली है, आप आठ दस दिन पहले कर लो तो बेटर है। दूसरा माइक्रो की हो गई। तीसरी जो फाइनल लेसन प्लान आपने इस दिन देना है उसकी कॉपी दो होगी। दो क्यों होंगी? जैसे मैंने बताया, एक इंटरनल एग्जामिनर एक एक्सटर्नल एग्जामिनर है, वो दोनों कॉपी उनके पास जाएगी जो आपने फाइनल लेसन प्लान तैयार किया है। तो ये इसके बाद आपकी कॉपी में जहाँ एक्स्ट्रा एक सर्टिफिकेट होता है जो इंटर्नशिप का होता है कि आपने अकॉर्डिंग टू एनसीटीई नॉर्म जहाँ जिस यूनिवर्सिटी से एफिलेटेड आपका कॉलेज है uh, उस uh, के नॉर्म्स के मुताबिक आपने सभी लेसन प्लान कंप्लीट कर लिए हैं, इंटर्नशिप कंप्लीट कर ली है। वहाँ पर आपके स्कूल प्रिंसिपल के सिग्नेचर होते हैं, आपके मेंटर के या टीचर एजुकेटर के सिग्नेचर होते हैं, अगर स्कूल में से मेंटर है उनके सिग्नेचर होंगे और आपके कॉलेज के प्रिंसिपल के सिग्नेचर होंगे। तो ये फाइल वर्क कंप्लीट होना चाहिए, अगर नहीं है तो टेंशन आपकी बनी रहेगी। That is why पहले इसको कंप्लीट कर लेना चाहिए। अच्छा, ये क्वेश्चन है कि जो टाइम ड्यूरेशन है कितनी होती है। नॉर्मली स्कूल में हमारे 40 मिनट का अगर लेसन प्लान है, यहाँ मैंने 40 मिनट लिख दिया, कई जगह ये 35 का भी हो सकता है, है ना। आ, तो आपने लेसन प्लान जो करना है, जो आपने लगभग पाँच छः पेज का करते हैं, नॉर्मली फाइनल लेसन प्लान की लेंथ ज़्यादा होती है, चार भी हो सकती है, लेकिन पाँच छः क्योंकि एलेबोरेट करते हैं आप, तो ये आप 40 मिनट का ही प्लान करोगे। लेकिन जब आप क्लासरूम में पढ़ाओगे वहाँ पर एग्जामिनेशन स्किल इन टीचिंग में, तो आपको नॉर्मली 15 मिनट मिलते हैं। कई यूनिवर्सिटियों में सेटिंग 20 मिनट की भी है, लेकिन प्रैक्टिकली 15 मिनट से ज़्यादा नहीं मिलते, उसी को मिलते हैं जिसका लेसन प्लान या परफॉर्मेंस अच्छी होती है और कोऑर्डिनेटर उसको देखने आते हैं।
जो ओवरऑल इंचार्ज होते हैं। तो कई बार आपका जो अगर लास्ट में लेसन प्लान है जहाँ एग्जामिनर लेट आते हैं, जहाँ स्कूल के बच्चे लेट आते हैं, क्योंकि स्कूल के साथ बच्चों के साथ इसका रिलेशन है, सिमुलेशन ये नहीं है, तो ये कम होके 12 का रह जाता है और कई बार तो 10 मिनट ही मिलते हैं अगर बाकी एक्टिविटीज़ जो, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है कि जब तक आपका एग्ज़ाम चलना है उसके बीच में उसके लास्ट तक स्कूल के बच्चों को छुट्टी का जो टाइम है उसी वक्त उनको छुट्टी होनी है, उसके पहले पहले आपका एग्ज़ाम जो है ख़त्म हो जाना चाहिए। फॉर एग्ज़ाम्पल बच्चों को एक बजे छुट्टी होती है तो एक बजे तक, नौ से एक बजे तक आपका एग्ज़ाम ख़त्म होना है, तो 9 से 1 बजे तक जो टाइम डिवीज़न है उसको नंबर ऑफ स्टूडेंट टीचर कितने हैं उसके हिसाब से डिवाइड कर लिया जाता है। That is why ये 15 से 10 मिनट के बीच रह जाता है, कई बार इससे कम भी हो जाता है। लेकिन आपने जो प्लान पूरा करना है और अपनी जो स्पीड है वो भी बिल्कुल ठीक रखनी है। ये टाइम क्यों इम्पोर्टेंट यहाँ बताया जा रहा है कि, कि आपको चाहिए कि पहले पाँच मिनट से आठ मिनट के बीच में आपका जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट है लेसन प्लान का वो डेमोस्ट्रेट हो जाना चाहिए। फॉर एग्जांपल आपकी ऑडियो विजुअल एड बहुत इफ़ेक्टिव है, जहां आपको लगता है कि ये वाला पार्ट जो है बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, एग्जामिनर पर प्रभाव डाल सकता है, तो वो पहले थोड़ा प्लान कर लेना चाहिए। हाँ, ये बात डिफरेंट है कि जब लिटरेचर में, लैंग्वेज में हम पोएम को टीच करने के लिए स्पेसिफिक स्टेप्स हैं, वो स्टेप्स आप को फॉलो करने होंगे, है ना, तो ये वो स्टेप्स हैं। तो अगर आपका इंपॉर्टेंट यहाँ पर आ रहा है, आप डिले हो रहा है, तो ये स्टेप थोड़ा सा ब्रीफ करके आप इंपॉर्टेंट पर जल्दी आ जाओ। कई बार एग्जामिनर ऐसे भी बोल देता है जब टाइम कम हो कि आप ऑडियो विजुअल एड को यूज़ करके दिखा दो, आप बच्चों से इंटरेक्शन करके दिखा दो, आप टोटल आप अपने लेसन प्लान की समरी को प्रेजेंट कर दो, मेन इंपॉर्टेंट जो आपको बेस्ट लगता है आपके लेसन प्लान में वो तीन मिनट में करके डेमोस्ट्रेट करके दिखा दो। ऐसी सिचुएशन आ सकती है, वहाँ पर आपको घबराना नहीं है। तो ये बात हो गई कि आपने लेसन प्लान का ऑर्डर कैसे रखना है। नेक्स्ट है uh, हमारे पास how to enter in class and exit. अच्छा, क्लासरूम की सेटिंग क्या है वो पहले मैं बता चुका हूँ। ये क्लासरूम है, ये रहा लंबा सा क्लासरूम, इसलिए बना लिया है कि आ, एक आपकी एंट्री भी करानी है। ये एग्जामिनर हो गए, ये हमारे स्टूडेंट्स हो गए। मैंने दो तीन बनाया, ज़्यादा नहीं बना रहा हूँ।
आ, ये आप हो गए, है ना। आपने एंट्री की है, एंट्री में सबसे पहले आपने जो नोटबुक है जहाँ पीछे टेबल नॉर्मली लगा होता है अच्छे कॉलेजेस में, है ना, यहाँ पर टेबल लगा हुआ, यहाँ पर आपने अपना मॉडल जहाँ मेन एड जो रखनी है, यहाँ पर आप क्या करोगे कि सबसे पहले एग्जामिनर को विश करके उनको जो आपका फाइल वर्क कंप्लीट है, मोटे वाली पतले वाली जो फाइनल लेसन प्लान है वो सारी यहाँ पर विश करके उनको पकड़ा देनी है। एक ये पकड़ लेंगे, एक ये पकड़ लेंगे और वो एवेल्युएट करना शुरू कर देंगे। फिर आप इधर आ जाओगे, आपने क्या करना है, क्लासरूम मैनेजमेंट करनी है। सबसे पहले क्लासरूम मैनेजमेंट से पहले आपने यहाँ ये बोर्ड है, यहाँ पर बता रहा हूँ आपका यूनिवर्सिटी रोल नंबर होगा, आपने पहले वाले स्टूडेंट का रब करके अपना रोल नंबर पूरा लिख देना है। सब्जेक्ट नॉर्मली लिखा होता है, उसके बाद टॉपिक आपने बाद में अनाउंस करना है, लेकिन वो फिल इन the blank ही रहेगा, बाद में फिल करते हो आप। तो ये बोर्ड वाली इन्फॉर्मेशन आपने सबसे दूसरे नंबर पर जाके चेक करनी है। तीसरे नंबर पर क्या करना है कि आपने आपकी जो ऑडियो विजुअल एड है उसको आपने अरेंज करना है। अगर वो मॉडल है यहाँ पर डिस्प्ले करोगे, वो कवर चाहिए, है ना, नॉर्मली न्यूज़पेपर से कवर कर लेते हो, कोई कर्टन जो कपड़ा होता है कोई, है ना, उससे कवर कर सकते हो, तो वो कवर चाहिए। अगर अनकवर होगी तो वो पहले ही देख लेंगे, बच्चों की अटेंशन वो सीख कर लेगा, तो आप जिस स्टेप पर उसको शो करना चाहते हो वो हो नहीं पाएगा, वो इंटरेस्ट जो है मेन पॉइंट है आपका वो लूज हो जाएगा। अगर आपकी मॉडल है तो ऐसे डिस्प्ले करना, अगर चार्ट है तो आप जहाँ पर हैंग करना है एक दिन पहले जाके उसी क्लासरूम को देख लेना चाहिए कि मेरा ये तैयारी है, मेरी ये ऑडियो विजुअल एड है, उसकी सेटिंग के लिए सब कुछ लगा है, तो यहाँ पर हैंग करने के लिए लगा है, उसको हैंग कर देना। नॉर्मली अगर कवर किया हुआ है न्यूज़पेपर से अपने चार्ट को तो अच्छा है, अगर नहीं किया तो उसको उल्टा करके उसको ना हैंग कर देना है। जब उसको डिस्प्ले करना चाहते हो तो वो कर सकते हो। अगर स्टेप बाय स्टेप करना है तो आपको न्यूज़पेपर जहाँ जो भी पेपर आपने उसको कवर करने के लिए लगाया है वो स्टेप पर स्टेप हटाओगे। चार्ट कैसा होना चाहिए डिफरेंट वीडियो में होगा, लेकिन एक सेंट्रल आइडिया यहाँ बता दूँ कि हर हालत में चार्ट पर, चार्ट के साइज़ जो फॉन्ट का होगा या डायग्राम का होगा वो पिछले बच्चे को क्लासरूम में वहाँ तक दिखाई देता हो। अगर छोटा है तो वैसे ही गर्दन आपकी कट गई, फिर कुछ नहीं बचेगा। फ्लैश कार्ड है उल्टे करके यहाँ पर रख सकते हैं, छोटे छोटे फ्लैश कार्ड होते हैं। हाँ, पीपीटी है तो एक दिन पहले आपके आ, आ, आके देखोगे कि पीपीटी के लिए पीसी है, प्रोजेक्टर है, वो सब कुछ है, आपकी अपनी पीपीटी चला के एक दिन पहले देखोगे। आ, अगर आपको ज़्यादा टेंशन है अपना लैपटॉप लेके आ सकते हो साथ में। नॉर्मली अच्छे कॉलेज जो हैं पहले से अरेंज करके रहते हैं, क्योंकि आपने पीपीटी को पहले चला के इसलिए देखना है, एक दिन पहले नहीं दो दिन पहले भी देख सकते हो अगर अरेंज हुआ है जहाँ पर आपने जो ये डेमो देनी है, स्किल इन टीचिंग देना है, क्योंकि आपका हो सकता है कि वो जिस फॉर्मेट में पीपीटी बनाई है वो फॉर्मेट सपोर्ट ना करता हो, तो उस वक्त चले ही ना, घबराने की बात नहीं है, इसलिए पहले देख लेना चाहिए। अगर ऐसा कुछ है क्योंकि आपने कोई मूवी बनाई है तो वो सपोर्ट नहीं कर रही, तो आपको क्या चाहिए कि आप अपना लैपटॉप लेके आते हो, वहाँ पर साइड में लगाते हो कि जिस ही लैपटॉप में आपने पहले से चला के देखी है, तो ये हेल्प करती है आपको, उस वक्त डिस्टर्बेंस नहीं देती। तीसरा, आप पेन ड्राइव में भी ले लेके आ सकते हो, लेकिन बेस्ट कॉलेजेस ऐसे हैं जो आपको पहले से एक पीसी और प्रोजेक्टर पहले से इंफॉर्मेशन दे देता है, दो दिन पहले, एक दिन पहले, कि आप अपनी पीपीटी यहाँ चला कर देख लो, और अपनी पीपीटी वहाँ एक फोल्डर होगा, जैसे मैथ्स का ये रूम है, मैथ्स की ये जो जहाँ आपके रोल नंबर वाइज अरेंज हो सकती है, तो आप अपने टॉपिक का अपना नाम लिख के वहाँ पर पीपीटी को सेव करके जाओगे। नॉर्मली ऐसे होता है। नेक्स्ट ये है कि ऑडियो विजुअल एड को आपने सेट करना है। अगर किसी और तरह की ऑडियो विजुअल एड है, कोई रियल ऑब्जेक्ट्स हैं, उनको भी कवर करके रखना है, पहले से अनकवर मत रखिए कि बच्चों का इंटरेस्ट जो है उस तरफ पहले से ही आ जाता है। अच्छा, ये हो गया कि आपने कैसे करना है क्लासरूम मैनेजमेंट, उसका ध्यान रखना है, आपने बेसिक इन्फॉर्मेशन चेक कर ली, हो गया, एड अरेंज होगी। अच्छा, making and using of teaching aid, the most important part यही होता है, यही तंग करता है, इसी पर आपकी एनर्जी, टाइम, मनी लगती है। तो किन बातों का, बहुत कम बातें बता रहा हूँ, किन बातों का ध्यान रखना है। सबसे तो पहले है कि अपने रेडीमेड मॉडल चार्ट बाज़ार से नहीं खरीदने, टीचर एजुकेटर को पता होता है और वैसे भी उसकी पूरी निशानी है कि ये एक्सपर्ट ने बनाया है। एक हज़ार, दो हज़ार, पाँच सौ रुपये आप खर्च करते हो, इससे अच्छा है मॉडल की जगह पर टॉपिक ऐसा ले लो कि रियल ऑब्जेक्ट यूज़ कर लो, जो इर्द गिर्द चीज़ें हैं उनको यूज़ कर लो, पीपीटी यूज़ कर लो, लेकिन बाज़ार से प्लीज़ मत जाओ। हाँ, जो भी chart, model, globe, map, whatever use कर रहे हो, आपके माइंड में आपको भी क्लियर हो और वहाँ भी क्लैरिटी हो। ये ना हो कि मॉडल या चार्ट से बच्चा और कंफ्यूज हो, जो कंसेप्ट है वो डिस्टॉर्ट ना हो, उसकी असलियत भंग ना हो। अगर ऐसा मॉडल बनाने जा रहे हो जो असलियत से डिफरेंट है, कंसेप्ट से डिफरेंट है, इससे अच्छा है मत बनाओ, क्योंकि जो चार्ट मॉडल आप बना रहे हो उससे क्लैरिटी, अंडरस्टैंडिंग बढ़नी चाहिए, मीनिंग बढ़ना चाहिए, नॉलेज बढ़नी चाहिए, ना कि कन्फ्यूज़न बढ़नी चाहिए। हाँ, उसका साइज़ क्या होना चाहिए, ये नहीं है कि कोई ऑडियो विजुअल बहुत छोटी सी है तो आप दिखाओगे कैसे। ऑडियो विजुअल एड का मतलब है कि कोई बहुत छोटी डीएनए है, आप इतना बड़ा डीएनए बना के ला सकते हो, सेल है, आप इतना बड़ा सेल बना के ला सकते हो, है ना। तो आ, कोई बहुत बड़ी चीज़ है, ताजमहल बहुत बड़ा है, तो आप इतना बड़ा लग, मतलब इतना नहीं ला सकते कि बच्चों को दिखाएं, बेटा देख लो, बेटा देख देखो दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है, मतलब ऐसे नहीं हो। विजिबिलिटी कम्युनिकेशन इंश्योर होना चाहिए, ये बात हर हालत में ज़रूरी है। अच्छा, जो भी एड बना रहे हो, मॉडल चार्ट, फ्लैश कार्ड, वो नीड बेस्ड है, रेलेवेंट मीन के जो टॉपिक टीच कर रहे हो उससे उसमें उसको टीच करने में वो हेल्प करता है, उसको अंडरस्टैंड करने में हेल्प मिलती हो। ऐसे नहीं है कि ज़बरदस्ती हो रहा है, ज़बरदस्ती वाला काम नहीं होना चाहिए, यूज़फुल उसको असिस्ट करता हो, इको फ्रेंडली, थर्मोकोल प्लास्टिक वगैरह यूज़ नहीं करनी। एनवायरनमेंट टीच करते हैं लेकिन उसके उल्ट हम काम नहीं कर सकते। तो आपकी थर्मोकोल को मैक्सिमम क्या अवॉइड ही अवॉइड करना है, उसकी जगह पर उसका कोई सब्सटीट्यूट है यूज़ कर सकते हो, लेकिन वो इको फ्रेंडली ही होना चाहिए। एड जो है मल्टीपल यूज़ कर सकते हैं, ये नहीं है कि चार्ट एक मिल गया उससे पढ़ाने चल गए। ये यार ये बात संभव है कि आप एड के बिना पढ़ा सकते हो, ये स्किल इन Teaching Exam है, लेकिन आप इसलिए आपको शो करना है कि आपके पास स्किल है कि आप ऑडियो विजुअल एड को यूज़ कर सकते हो। दैट इज़ वाई एक एड पर डिपेंड मत कीजिए। फॉर एग्जांपल आपने बोर्ड यूज़ करना है, एड है, डायग्राम है, आगे लिस्ट बता देता हूँ। आप चार्ट हो सकता है अगर ज़रूरत है, ग्लोब हो सकता है अगर ज़रूरत है, मैप अगर ज़रूरत है, ये जो पीपीटी है, है ना, मॉडल है, डिपेंड करता है आपका कौन सा टॉपिक है, सब्जेक्ट है, उसकी रिक्वायरमेंट क्या है। मतलब एक से ज़्यादा ऑडियो विजुअल हो सकती है। आप न्यूज़पेपर है, मैगजीन है, जर्नल है, ओरिजिनल साथ में ला सकते हो। तो कुछ बातें कि जो most common audio visual aid हमारे इंडिया में यूज़ होती हैं, सिर्फ वही बता दूंगा, बाकी स्किप कर दूंगा। पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन है, अब तो बहुत पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आप मूवी क्लिप यूज़ कर सकते हो, इमेजेस ज़्यादा यूज़ कर सकते हो। ये बात मैं बता दूं कि आपके वर्बल और नॉन वर्बल, नॉन वर्बल, यहाँ नॉन वर्बल आ गया। नॉन वर्बल में डायाग्राम, पिक्चर, इमेजेस, ये है ना, ग्राफिक्स आ सकते हैं, एनिमेशन आ सकती है। अब तो इतने अच्छे अच्छे सॉफ्टवेयर आ गए हैं, है ना, तो उनको यूज़, ये नहीं है कि टोटल पीपीटी पर वर्बल वर्बल जैसे ये वर्बल वर्बल चल रहा है और बहुत भरी भरी है, ऐसे नहीं है। बहुत कम हो, इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हो, वो वो ऑर्गेनाइज हो, स्टेप बाय स्टेप हो, हाईलाइट किए हो अपने मेन पॉइंट, है ना, जो स्टूडेंट को विजुअली एंगेज कर सके, उसके लिए आपके पास मैं सजेस्ट करता हूँ एक आधी मूवी क्लिप, कई बार तो एडवर्टाइजमेंट ही होती है, कोई भी आपके जो उससे रेलेवेंट है कोई भी चीज़ है ना, तो वो आप इमेज ज़रूर हो। तो ये पीपीटी आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो इजी है, सभी को बनानी चाहिए, ये तो कंपलसरी चाहिए, है ना। आ, कोई वीडियो है अलग से पीपीटी के बिना, कोई डॉक्यूमेंट्री है, है ना। नॉर्मली जो होती है ये रियल वर्ल्ड की एग्जांपल्स है, हिस्टोरिकल इवेंट्स हैं, साइंटिफिक डॉक्यूमेंट्री है, डेमोस्ट्रेशंस हैं, है ना। आ, उसको आप कैप्चर कर सकते हो, अपने मोबाइल पर कर सकते हो। आ, अच्छा, इंटरेक्टिव वाइट बोर्ड है, ये वाला बोर्ड है, अगर कॉलेज में है तो यूज़ कीजिए, अगर नहीं है तो फिर सॉरी। ऑडियो क्लिप्स है, कई बार फॉर एग्जांपल आप अपने लोकगीत पढ़ा रहे हो, कोई सॉन्ग से रिलेटेड है, कोई साउंड से रिलेटेड कंसेप्ट है, है ना। जैसे मैं प्राइवेट स्पीच समझाता हूँ तो वो साउंड यूज़ करता हूँ, तो ऐसी क्लिप आप मोबाइल में भी लेके जा सकते हो, वो क्लिप ऑडियो, है ना। मॉडल है, रियल मॉडल है, वर्किंग मॉडल के मार्क्स ज़्यादा होते हैं। थ्री डी मॉडल होना चाहिए, मॉडल पर क्लैरिटी होनी चाहिए, मॉडल का में कैप्शन भी दिया होना चाहिए कि इसका मॉडल है, वो कवर होना चाहिए, आ, उसकी ज़रूरत होनी चाहिए, नीड बेस्ड होना चाहिए, ये नहीं कि ज़बरदस्ती मॉडल है। अगर अच्छे अच्छी तस्वीर आपको पीपीटी या नेट से मिलती है, जहाँ ओरिजिनल आपने फ़ोटो कैप्चर की है, वो दिखा कर चलता है तो वो मच बेटर है। तो रियल ऑब्जेक्ट, फॉर एग्जांपल एक टॉपिक था मैंने जो पढ़ाया था, पंजाब की लोक खेडें, है ना, पंजाब दियाँ लोक खेडां, बॉल है, गीटे हैं, वो जो गुल्ली डंडा है, ऐसे रियल ऑब्जेक्ट्स आप कलेक्ट कर सकते हो, है ना। किसी और सब्जेक्ट में भी अगर रियल ऑब्जेक्ट मिलते हो वो मच बेटर है, सबसे अच्छे अच्छे हैं, है ना। तो ये जैसे हैं साइंस, मैथ्स, ज्योग्राफी, ऐसे सब्जेक्ट्स को टीच करने के लिए रियल ऑब्जेक्ट्स, फॉर एग्जांपल आप मिट्टी की किस्में पढ़ा रहे हो तो मिट्टी रियल में कलेक्ट कर, लाल मिट्टी, काली मिट्टी, है ना, तो वो उसको कलेक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट है चार्ट एंड डायाग्राम। डायाग्राम तब भी बनाओ, फॉर एग्जांपल मैं मैंने अब मैंने अब यहाँ पर बनाया, ये देखिए, तो मैंने मतलब मेरे बना मेरे पर मैं नुक्स आप निकाल सकते हो हंड्रेड परसेंट, तो उसी को मैं अब तसल्ली से बना रहा हूँ। तो ये थोड़ा सोना बनेगा, है ना, अच्छा बनेगा। ये, ये ऐसे बन, डायाग्राम अगर बना सकते हो, है ना, ए, कोई ऐसे ट्री चार्ट है, उल्टा ट्री वाला है, वो बना सकते हो, मीनिंगफुल होना चाहिए। तो डायाग्राम बनाने के लिए डायाग्राम नहीं बनाना, डायाग्राम में एरो का अपना मतलब होता है, सर्कल का अपना मतलब होता है, लाइन का अपना मतलब होता है, डायरेक्शन है ना बताने के लिए बीच में वर्ड लिखे होते हैं। तो ये डायाग्राम को आपको स्टडी, माइंड मैप है, कंसेप्ट मैपिंग है, वो उसको ब्रीफ करके अगर लेना चाहते हो आप एज ऑडियो विजुअल एड अपने चार्ट पर भी बना सकते हो, अपने बोर्ड पर भी बना सकते हो। अच्छा, ये तो नहीं होगी, एजुकेशनल ऐप्स अगर है तो यूज़ कर लीजिए, नहीं होती नॉर्मली।
नहीं होते ये नॉर्मली फ्लैश कार्ड होते हैं, छोटी सी कोई इमेज दिखानी है है ना, just flash for brief time के लिए बच्चों को। फॉर एग्जांपल आप पोएम टीच कर रहे हैं, पोएम में कोई ऐसा रूरल एरिया का ऑब्जेक्ट है जो बच्चों को नहीं पता, तो उसकी इमेज आपने कैप्चर की और उस पर लगाई और दिखा दी कि ये होता है, है ना। उसको स्टिक भी कई बार लगा लेते हैं, जैसे ए फोर साइज़ से थोड़ा छोटा नॉर्मली होता है, लेकिन साइज़ थोड़ा वेरी कर सकता है। बात यह है कि बच्चों को क्लियर वो दिखाई देनी चाहिए, आ, उसमें जो कंसेप्ट है वो हंड्रेड परसेंट रियलिटी से मैच करना चाहिए। फ्लैश कार्ड के बारे में, अच्छा वोकेबलरी, आप किसी वर्ड का मीनिंग बताना चाहते हो, फ्लैश कार्ड वहाँ यूज़ हो सकता है, है ना। क्विक रिव्यू है, इंट्रोडक्टरी कंसेप्ट है, शुरू में introduction of topic, next video में बताऊंगा ना कि कैसे आपने करना क्या है क्लास में, ये तो बता रहा हूँ कि पहले आपने कौन कौन सी तैयारी करनी है। ग्राफिक ऑर्गेनाइजेशन है, अगर आपको याद रहता है कंसेप्ट मैपिंग या माइंड मैप यूज़ होते हैं, आपको क्लियर है आपका कंसेप्ट थॉरली पढ़ा हुआ है, तो वो आप यूज़ कर सकते हो, बच्चों से बनवा भी सकते हो, खुद भी बना सकते हो। मैप्स हैं, लाइब्रेरी से आप इशू करवा सकते हो, ग्लोब है लाइब्रेरी से, जहां आपकी जो सोशल स्टडी लैब है वहां से, है ना, लेके यूज़ कर सकते हो। ज्योग्राफी के लिए जहां सोशल स्टडी के किसी भी कंसेप्ट के लिए अगर रेलेवेंट है तो यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हो। कंसेप्ट मैपिंग सॉफ्टवेयर है, ये तो नहीं डिफ़िकल्ट लगता है, अभी इतने मोटिवेटेड नहीं हो तो अपना फ़ोन भी यूज़ कर सकते हो। तो ये नेक्स्ट वीडियो होगा कि आपने पीपीटी कैसे तैयार करनी है। तो यहाँ तक है, आगे ये बताऊंगा कि टीचिंग लर्निंग प्रोसेस आपने आ, मतलब एक तरह से डेमोस्ट्रेशन होगी कि आप क्लासरूम में अब एंटर हो गए हो, सब कुछ ये जो इस वीडियो में बताया है तैयार कर लिया है, तो उसको करना कैसा है, इससे रिलेटेड आपका कोई क्वेश्चन हो इमीडिएट आप कमेंट बॉक्स में जाके लिखिए, और उसके अगर तो वो लंबा हुआ तो उस पर वीडियो बना दूंगा, अगर अदरवाइज़ उसका जवाब दे दूंगा। आपके क्वेश्चन से ही ज़्यादा ये क्लैरिटी होगी। मैंने जो मेरे स्टूडेंट्स जहाँ मेरे माइंड में जितने पॉइंट्स थे वो लगभग डिस्कस कर दिए। Thank you doctor Tirath Singh, learn to actualize.